नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले मतलब तीन ड्रीम इलेवन के विनिंग टीम्स देखने वाले fan code E C S T ten Dresden की जो मैच है F B L versus B E R के बीच की मैच देखने वाले। जैसे कि मैं मैच को हाईलाइट करके दिखा दे रहा हूँ आपको, इन दोनों के बीच लगातार कुछ दो घंटे के अंतर से कुछ दो मैचेस है, तो दोनों के लिए यही वीडियो रहेगा दोस्तों। टीम है फंचेस ब्रायन लॉयंस वर्सेस बर्लिन सीसी के बीच। तो जैसे कि आप हाईलाइट करके दिखा रहे हो, उस पहली टीम मैच पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, क्रिएट टीम पर नीचे जो ऑप्शन आपको दिखेगा उस पर आपको क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं my team पर जाके क्लिक करके एडिट करके आपको दिखाता जाऊँगा किस किस को आपको लेना है, किस किस को नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं, ये सब बातें मैं दिखाऊंगा दोस्तों। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट ज़रूर करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ पिछले प्रेडिक्शन जाके देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं, करीब करीब सात आठ प्लेयर तो मेरे ड्रीम टीम में रह ही रहे हर बार। अ, कल भी जो भारत और वेस्ट इंडीज़ के बीच का पांचवा मैच था उसके भी काफ़ी अच्छे प्रेडिक्शन गए दोस्तों। दो टीमें ऐसी अच्छी पड़ी है जिनमें काफ़ी अच्छे ड्रीम टीम में प्लेयर थे मेरे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देर के चलते हैं my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले टीम की बात करें तो यहाँ पर कीपिंग में हमारे पास एक ही ऑप्शन है दोस्तों, इसके अलावा बाकी के जो कीपर है प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं है। तो ए अनाथ रामा को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, इसके अलावा किसी और को हम किसी भी टीम में नहीं ले सकते। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पर आई गुनाशेकरा को ले रहा हूँ, एस कटारिया को ले रहा हूँ, दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है। लेकिन जो हमें आपको पता ही होगा कि तीन बल्लेबाज लेना काफ़ी ज़रूरी है, कंपल्शन है, इसीलिए हमें तीसरा जो बल्लेबाज है हर बार कुछ ना कुछ अलग लेना होगा, क्योंकि ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस किसी का अच्छा है नहीं। एम तिवारी का परफॉर्मेंस अच्छा था तो उनको पिछले मैच में ड्रॉप किया गया है। अगर बात करें तीसरे जो प्लेयर है डी विक्रम मार्ट को लिया है हमने, यहाँ पर ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पर एन कागरिया कागरियर को ले रहा हूँ, जे वैशंत को ले रहा हूँ। इसके अलावा अगर देखेंगे तो आई मोहम्मद को भी लिया है और एस गिल को लिया है। तो इसमें से दो का काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है, क्योंकि ज़्यादा मैचेस नहीं हुए इनके, और दो का परफॉर्मेंस ठीक ठाक कहूँगा मैं। तो चलिए गेंदबाजी की भी बात कर लेते हैं। तो गेंदबाजी में आई बुखारी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर डी कोडी हुआंकू, इनको मैंने लिया है, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है और साथ ही साथ के सिंह का भी परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है। इसके अलावा एक और भी एक गेंदबाज है, एक दो गेंदबाज है जिनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, जिनको अगली दो टीमों में हम ज़रूर ट्राई करेंगे। इस अब अभी के लिए नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। यहाँ पे हमने कैप्टन बनाया आय गुना शेखरा को, क्योंकि काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है इनका। दो मैचेस में दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस किया है उन्होंने। उसके बाद यहाँ पर मैंने आय बुखारी को वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी शानदार है, अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेट निकाल रहे हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है। एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं, सबसे पहले देख रहे थे तो यहाँ पर अनंत राम को एज अ विकेट कीपर लिया है, बाकी किसी और को नहीं ले पाएंगे क्योंकि प्लेइंग इलेवन में कोई शामिल ही नहीं है। अगर बात करें बैटिंग की तो डी विक्रमा रामा को लिया है, आई गुणशेखरा को लिया है, एस कटारिया को लिया है। तीनों अच्छे खासे बल्लेबाज है दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं। इस टीम में मैं चार ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ, आई मोहम्मद को ले रहा हूँ, जे वैशंत को ले रहा हूँ, एन कागरेर को ले रहा हूँ, एस गिल को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार ऐसे ऑलराउंडर है जिन्होंने मन मतलब जिनका परफॉर्मेंस तो अच्छा है, दो का अच्छा है, दो का ठीक ठाक है, लेकिन दो चारों जो है ऑलराउंडर्स काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छे कर सकते हैं। तो ज़रूर आप इन चारों के साथ जा सकते हैं, इन चारों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो डी कोडिवर को लिया है, आई बुखारी को लिया है और के सिंह को लिया है। तो ये भी तीनों अच्छे खासे गेंदबाज है, तो ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बना, एक अच्छे खासे टीम बनी और एक अच्छे खासे टीम के लिए एक अच्छा कैप्टन और एक अच्छे वाइस कैप्टन अगर मिल जाए तो आपको ग्रैंड लीग जीतने में कोई परेशानी नहीं होगी। अगर बात करें ऑलराउंड यहाँ पे कैप्टन की, तो यहाँ पे मैंने आई गुण शेखरा को कैप्टन बनाया क्योंकि काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है, तो वही आई बुखारी को वाइस कैप्टन बनाया, इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है। तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं, इन दोनों को अपनी टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। आई गुणशेखरा अच्छे खासे बैटिंग कर सकते हैं, अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं और आई बुखारी ने काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी की है अभी तक, तो इनको भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप उल्टा भी करना चाहें आई बुखारी को कैप्टन और गुणशेखरा को वाइस कैप्टन तो भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन अगर इस टीम में आप इसी तरह से रखते हैं तो दूसरी अगर आप मल्टीपल टीम लगाते हैं तो कहीं ना कहीं ज़रूर आई बुखारी को कैप्टन बनाइएगा। इस टीम को भी आ, मैं सजेस्ट करूंगा कि ग्रैंड लीग के लिए भी बेस्ट है और स्मॉल लीग के लिए भी बेस्ट है, दोनों लीगों के लिए शानदार टीम है दोस्तों। ज़रूर आप इस पर दोनों लीग लगा सकते हैं। कौन सी लीग लगानी है आप पर छोड़ता हूँ, पर मैं कहूँगा प्रीफर ग्रैंड लीग को ज़रूर दीजिएगा। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और दूसरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है।
दूसरी टीम की अगर बात करें तो हमारे पास कीपिंग में तो कोई ऑप्शन नहीं है, ए अनंत रामा को ही लेना पड़ेगा। इसके अलावा बैटिंग पर चलते तो आई गुनसेकरा और एस कटारिया को तो लिया ही है, लेकिन यहाँ पर मैंने एक चेंज किया है, एस लाल को लिया है, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर कर सकते हैं और काफ़ी लीग्स खेलते रहते हैं तो इनको काफ़ी एक्सपीरियंस है। इसके बाद ऑलराउंडर पर चलते हैं तो मैं यहाँ पर ज़रूर दो ही ऑलराउंडर के साथ जाने वाला हूँ दोस्तों, आई मोहम्मद और एस गिल। इसके अलावा किसी और ऑलराउंडर को मैं इस टीम में नहीं लेने वाला हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम ये भी बनने वाली, क्योंकि यहाँ पर मैंने थोड़ा सरप्राइजिंगली पांच गेंदबाजों को शामिल कर लिया। आई बुखारी को ऑफकोर्स लेना ही पड़ लेना ही पड़ेगा। उसके बाद डी कोडी वो कोडी उनका उनको को भी इस टीम में ले रहा हूँ यहाँ पे। उसके अलावा जी अरुण मांड्रो को भी इस टीम में ले रहा हूँ और के सिंह तो है ही हमारे पास, और के अखिल को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से देख सकते हैं दोस्तों, सभी का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, तो ज़रूर आप इन पांचों के साथ जा सकते हैं और आप पांचों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। चलिए फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो दोनों ऑलराउंडर्स थे, एस गिल और आई मोहम्मद, इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। देख सकते हैं गिल को 48 परसेंट, करीब करीब उनचास परसेंट लोगों ने कैप्टन बनाया है और आई मोहम्मद को चौंतीस परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो हमारे पास कीपिंग में कोई ऑप्शन नहीं है तो हमें अनंत रामा को ही लेना पड़ेगा। इसके अलावा मेरे पास बैटिंग में तीन ऑप्शन मैंने चूज़ किए हैं, या इस बार एक चेंज किया है, आयकुन गुना सेकरा को भी लिया है, एस कटारिया को भी लिया है, पिछले टीम में थे लेकिन एस लाल पिछले टीम में नहीं थे, इनको यहाँ पर मैंने शामिल कर लिया। तो कुल मिला के तीनों अच्छे खासे बैट्समैन हैं, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे पास दो ऑलराउंडर है, आई मोहम्मद और एस गिल। इसके अलावा किसी और के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ इस टीम में, क्योंकि मुझे लगता है ये दोनों ज़्यादा बेटर है। गेंदबाजी की बात करें तो सबसे सरप्राइजिंग बात यही है कि यहाँ पर मैंने पांच गेंदबाजों को शामिल कर लिया है। डी कोडिवोंको को ले रहा हूँ, ए अरुण मुंद्रो को ले रहा हूँ और के अखिल और आई बुखारी, के सिंह। इस तरह से पांच ऐसे गेंदबाज हैं जिनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, जो कि आपको अच्छी खासी विकेटें लेके अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। तो इसीलिए पांच गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। और दोस्तों सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर ड्रीम टीम अगर आप देखेंगे हर बार तो कुछ ना कुछ अलग हटके होता है, तो इसीलिए आप पांच गेंदबाज ले सकते हैं, किसी टीम में छः गेंदबाज ले सकते हैं, किसी टीम में पांच बल्लेबाज। तो यहाँ पे मैंने इसीलिए पांच गेंदबाजों को शामिल कर लिया। सबसे अच्छी बात तो ये है इस टीम की कि यहाँ पे मैंने जो कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ किए हैं दोस्तों, सबसे ज़्यादा इनको पसंद मिली है एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। एस गिल को कैप्टन और आई मोहम्मद को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि एक को उनचास परसेंट से ज़्यादा लोगों ने कप्तान बनाया, एक को पैंतीस परसेंट के आसपास लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों ऑलराउंडर है और बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बनी है, लेकिन मैं दोस्तों इस टीम को प्रेफर करूँगा ग्रैंड लीग के लिए। हाँ, वैसे तो स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी टीम है, लेकिन मुझे लगता है ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगी। स्मॉल लीग के लिए थोड़ी रिस्की रह सकती है, क्योंकि गेंदबाजी मैंने ज़्यादा ले ली है यहाँ पर, तो थोड़ा रिस्की रह सकता है, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि कोई प्रॉब्लम होगा, आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक ही लीग लगाते तो सिर्फ ग्रैंड लीग लगाइएगा, और अगर आप मल्टीपल्स टीम लगाते तो ज़रूर आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों लगा सकते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है, इसे भी क्लोज करते हैं और सेव कर लेते हैं। और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। तीसरी और आखिरी टीम की बात करें तो ए अनंत रामा को तो लेना ही होगा एज ए विकेट कीपर, बाकी किसी और को तो हम ले ही नहीं सकते। उसके अलावा चार बैट्समैन को ले रहा हूँ, आई गुनासेकरा को ले रहा हूँ और एस कटारिया को तो हर टीम में हमें लेना ही होगा। इसके बाद एस लाल को भी ले रहा हूँ और डी विंकरमार्ट को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। ये भी मतलब जिनको हमने पहली टीम में लिया था, दूसरी टीम में लिया था, उन सबको मिला के ये चार बल्लेबाज मैंने इस टीम में लिए हैं। पिछली दोनों टीमों में मैंने बल्लेबाज में तीन तीन ही बल्लेबाज चूज़ किए थे। इसके बाद गेंदबाजी ऑलराउंडर्स की बात करें तो वही दो ऑलराउंडर है, आई मोहम्मद और एस गिल। इसके अलावा किसी और के साथ मैं फ़िलहाल तो नहीं जाने वाला। अगर आप चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है ये ज़्यादा बेटर रहेंगे। गेंदबाजी की बात करें तो मैं इस बार गेंदबाजी में भी चार गेंदबाजों को ले रहा हूँ, आई बुखारी, उसके बाद ए ज़फ़र को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, उनको ज़रूर ले लूँगा। और इसके अलावा के सिंह और ए के अखिल तो रहेंगे मेरे पास। तो इस तरह से चार गेंदबाज, चार बैट्समैन और दो ऑलराउंडर और एक कीपर, इस तरह से ये टीम बनी है। इसके बाद फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्टन बनाने जा रहा हूँ आई बुखारी को और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ के सिंह को। जी हाँ दोस्तों, फिर से टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले तो अगर बात करें तो कीपिंग में तो जैसे मैंने आपको बार बार बता रहा हूँ कि कोई ऑप्शन नहीं है तो ए अनंत रामा को ही लेना होगा। उसके अलावा मेरे पास बैटिंग में है ज़रूर चार ऑप्शन मैंने इस बार चूज़ किए हैं। डी विक्रम को ले रहा हूँ, आई गुणसेकरा को ले रहा हूँ, एस लाल को ले रहा हूँ, एस कटारिया को ले रहा हूँ। चारों के चारों अच्छे खासे बैट्समैन हैं दोस्तों, और कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस करे पॉइंट आपको ज़रूर मिलेंगे। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फिर से दो ही ऑलराउंडर को चूज़ किया है, आई मोहम्मद और एस गिल। इसके अलावा किसी और को मैं इस टीम में चूज़ नहीं करने वाला। गेंदबाजी की अगर बात करें तो यहाँ पर ज़रूर चार ऑप्शन फिर से है मेरे पास। अगर बात करें एस अखिल, माफ़ कीजिएगा, के अखिल को ले रहा हूँ, आई बुखारी को ले रहा हूँ, ए ज़फ़र को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, यहाँ पे इनको ज़रूर ले लूँगा। के सिंह को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बना है, चार बैट्समैन, चार ऑल गेंदबाज, दो ऑलराउंडर, एक कीपर। तो एक संतुलित टीम बनी है, काफ़ी बढ़िया लग रही है, तो ज़रूर आप इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। आप अगर ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है या नहीं करना है मैं आप पर छोड़ छोड़ता हूँ। वैसे तो मुझे नहीं लगता है कि स्मॉल लीग के लिए ये टीम बेटर हो सकती है, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी शानदार टीम है दोस्तों, ज़रूर आपको जिता भी सकती है या फिर आपको अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा ही सकती है। इसीलिए मैं इस टीम को स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ, ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर सजेस्ट करूँगा। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे, आए बुखारी को कैप्टन और के सिंह को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट गेंदबाज है दोस्तों, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके आए हैं। एक दो मैचेस जो भी हुए दोनों में इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, आपको फ़ायदा हो सकता है। आप उल्टा करना चाहें तो फिर से उल्टा भी कर सकते हैं, के सिंह को कैप्टन, आई बुखारी को वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, या फिर किसी और टीम में मतलब आप अगर मल्टीपल टीम लगाते हैं तो कहीं ना कहीं ज़रूर के सिंह को कैप्टन बनाइएगा। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है नहीं करनी है मैं आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, रिस्की हो सकता है। तो I hope आपको मेरी सभी टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं, या फिर कुछ और भी अपडेट रहे तो वो भी आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय, टेक केयर।